आज का ब्लोग में अभी से शुरू कर रही हूँ चलिए बनाते हैं बेशन के लड्डू मैं आपको दिखाती हूँ मैं केके डालूंगी देखिए मैंने यह लिया है दो कब बेशन दो कब पूरा और यह कटोरी खी और यह थोड़े काजू और किस लोह इलाई जी अब हम इसको इस लोहे की कड़ाई में भूनते हैं अपनी कैस उटन दें और इतने हमें यह सारा घी एकड़ा नहीं डालना थोड़ा-थोड़ा करके डालना है तो लड्डू नहीं वनेँगे तो ब्रूदgenderai ञट्ण है इससे मैंने ना पता तो Chuck चलिए थोड़ा से घी डालते हैं मैं तिक वितर आईए मैं तिक के पेपर चलना है लेकिन खेलने मस्ता है और यह नहीं पड़ाई कर लें तो लिए मैं आपको दिखाती हूं घी मैंने कितना डाला देखिए अभी इतना बचा लिया आएगी यह हम बाद में थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और अब इसमें यह डाल दिया और इसमें हम यह जो हमने दो कटोरी बेसन लिया यह सारा डाल देता है अब देखिए ऐसे इसमें लंच बन जाएंगे घबराना नहीं है इसको भूनते ही रहना है तो यह सारे सही हो जाए फिर हम इसमें थोड़ा सा और डालेंगे और मैंने बूरा भी दो है इसके मैंने चीनी हुटी से तो कड़े इस चौट है कि देशन के लगदू भवान देखिए मैं इसमें फोड़ा सा घी और डाल दिया मैं बस जड़ा हटे यहां से तो मेरे बेशन लग गया हलका सा लगना नहीं चाहिए लिकिन क्या तरे देखिए हमारा बेशन भून आप नहीं चाहिए आप तोड़ा रह गया थोड़ा सईगी बचाए बाकी का मैं सब डाल दिया थोड़ा भूनने के बाद डालूंगे लोग की कड़ा यह ने सलिर भूडा काला काला पना रहा है और कंट्यून चलाना पढ़ लाए क्योंकि हल्की ओए कड़ाई थ्यान नेर इसी में बादाम और काजू भी इसी में कोट लोंगे देखिए कि अच्छा पर्डर फिस गया इसका बहुत ही अच्छे कुट भूआ रहता है कोई कैमरा पकड़े तो कोई वीडियो बनाए अभी नातिक के अग्जाम से चलना है थोड़ी दिर में पकड़ लेता है लेकिन दिखाती हूं आपको देखिए अब हम इसमें थोड़ी सी पानी की चीट डालेंगे चीट पानी की चीट डालने से क्या होता है लड्डू दर्दरे बनते हैं कुछ ज्यादा ही बारिक होगे यह भी सब एक साथ पूटेंगे क्योंकि ज्यादा गी डाल दो तो युकर बंदे में बड़ी दिक्रत करते हैं देखिए ना ना नहीं आ गया है आओ बैठो ने पूटेंगे देखिए हमारा वेशन भून चुका है अब थोड़ा ठेंडा हो जाए फिर लड्डू बनाते हैं देखिए अब हम यह बेशन इसमें मिला आते हैं और अब लड्डू बनाके तब दिखाते हैं देखिए में अपने भुवान जी को भोग भी लगा दिया है हेलो फ्रेंड्स देखिए मैंने पूजा कर लिए अब पूजा करने का नास्ता भी हो गया नैती ने थोड़ी पढ़ाई भी की अब चलते हैं अफ निक्स मॉल में नैती को कुछ काम है कौपी किताब लेनी तो वहां मिल जाती है मैं इसको वहां दिला के लाओंगी और भही कि नेक्स इसे कुछ कुछ कायल को गरण लेनी है तो वहां मिल जाएगी बस इसी के सामय सची वजात है तो चलिए मार्केट नेक्स का सामा दिला दिला दिते हैं तो लेने सची जो मिल जाती है अ अ जो आच दूटा राण परिग्स आच कर अची वहां कि अची वहां जाती है जो डिए है पंद्बर हिसे मैं हाथी ही सुषिजियार का जिसके अंकर की जाके में ही लगती है कि यह देखिए अभी आगया फिनिक्स देखिए कितनी पास है हमारे कि पड़ाफट इसका सामाग लेते हैं क्योंकि कल ने इतिकल साइंस का पेपर है कि मुझे बहुत कैरा गदर्टू देखिए पापा दिखा देंगे गदर्टू जो काम के लिए हैं वो फटाफट करने से अधर आजपी पर अच्छानी हुआ तो क्या होगा चलिए बिलते हैं आपका अच्छाइए तो कि अधर देखिए गड़े इस चोथ के उसमें कितने संदर से गड़े इसी बनाए है यह पिगन इस चत्र देखिए पिछे किती संदर से गड़े इसी हैं जय चलते हैं अंदर वालेपी का सामान लेते हैं कितना संदर बैगरां रहा है अच्छा तो लगता है लेकिन कायम भी नहीं है एक दो घंटे है असी निकल जाते पता ही नहीं चलता अब ही नहीं का सामान मिलेगा बस पटावड जल्दे से लेके फिर आगे बढ़ते हैं एक जह प्रक्त करने लिए पासेट लेरा देखने कोड़ा माता है लेलेगे तो लेलेगे जाना नहीं चाटाएं तर दिखाएं तो यह चलते हैं लिएज बादा दिखाएं हुआ है है तो यह जांए है अच्छा अच्छा जैने देखिए फुर्टी नाइन में तरी जांग जांग तरी इतने हैं लेक ने उन्हें से भाइज लगी है तरी जांग अरे वाइद यह तर्टी है अच्छा बढ़िया यह लेते हैं लुमें, यह 99 में है, 49 का नहीं हैं जांड है, जाने, 99 में, थि जान, भइी, मैं हमने बड़े सस्ते हैं, चलिए ले लेते हैं, दो तिन, जैने, तर आई, ले लेते हैं, तर आई, ज़िया, 99 बस नेतिक की सॉपिंग हो रही है यहां पर तो अपने लिए मेंदा सुची मिल जाती है वो यह ले जाओंगी यह क्या है नहीं नहीं दखो यह भी सब नंकी एक लेने पर दो प्रीज चिप्स आओ नेतिक इधर आओ हमें लेनी है मेंदा सुची और कुछ नहीं लेना है यहां से क्या हो गई यह है सामने चलिए लेते हैं मेंदा और सुची बनाओंगी लिट्टी शुखा अचली मैंने का चली चनी भी है ही मिलेंगे पर बने लेते हैं तो हम आपको लिट्टी चुखा बना लिखाएंगे इधर इधर खानी है नेतिक लें लूँ है जली आप यह वाली दाल बहुद अच्छे लगते होंगे लेकिन अटिक नहीं खाता है ले ले लेते हैं बच्चे आएंगे आएंगे तो पुपिसे नहीं दिखा रहा है अची प्रइब रही है कोई करके किख देख देख और तिकर किख दुदिवाने गई देखे के रहा है जी दिला अभी रखा है चलो भाई पहले प्राव लो हाँ चलिए पर सब्सक्राइब चलो बेरा तोड़ी है तेरे परड़ो फिर तुवा एड़िशन करा दें के दुदि में अची का बहुत मैच का मैच में खिल लेगा देखते हैं इसका सपना किता पूरा होता है पहले पढ़ाई तो कर ले अब देखियें लेडे ज़रो पप्राइब बड़ा सब्सक्राइब अब इसको मोमो खिलाने का बाद घर चलते हैं अब मिलेंगे सब्जी बजार में छोटी सी बजार है हमाँ सब्ची लेते हैं फिर मिलते हैं यह देखके भी बजार लगी नहीं है अब थोड़ी बहुत लग रही है अब थीरे कितने अच्छे हैं अब अब चलते हैं मंदिर मैंने ब्लोग का एंड नहीं करा था कि अब मंदिर जाओंगे साम को फिर दिखाओंगे चलिए भागे दक्षन करते हैं और परशाच रात में मलते हैं आपसे मंदिर में तो दिखाती हैं मैंने भी तयारी कर रखी इस फैली में सफल मेवा लड़ू सब कुछ इसमें रख लिया है और बहुत घर्मी हो रही है चलि अगली बरस चलिए चलिए सब लोग दर्शन करते हैं आज किसी कारण बसे मंदिर बंध है काम चल ला है मंदिर में चलिए याई से दर्शन कर लिजे जाए हूं बुले बाबा वा गड़ पती बापा तो बड़े अच्छे लग रहे हैं आप कर दोसे एत कर नहीं होग है मिया बातो है आप बातोजँ खुशच्च कर दोसे लाव काम चलिए प्सक्थमझ चल्चाथ वाूज तोसे आओ अच्थमझ प्सक Size बाढ़ DOWN अधाल ने अजाख्व ऐसे जरी में अजा घ्लैजना चाइब अन्य आधि वाज़ को्ता आधि पिलते जो शा चाहिए, आज आधि अजुते गुनलर है, आधि马 समोर कें मीर सृशनार का जो Complete यह सेथ ब्राइब अजय क्या जो ला रहा है हमारे पंदजी ने टू अच्छे से भोग लगाया है पंदजी? घडपती बैपपा यह पंदजी बहत अच्छ सारा भोग हमारे अनम नहीं लगाया बहτα बहुत सुंदर सजाया है पंदजी आकिए बालाद को बिख्रदेख निर्दन को माया जल्द करें शेवादीनन की लाजना को समस्तवाई कांग आप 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 मैं आपको पंड़जी से मिलवाती है जल्द करें दोनों या के पंड़जी है मंदिर के महा कालेशन मंदिर है ना को आप से गोरी पुत्रगेश भगवाने की जै महा कालेशन भगवाने की जै नीरवजरंग वली की जै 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 स्री राधेश जै जै स्री राधेश आज हम लोग यहां गड़जी नोंने बिठाए हैं सामने दिखा देखें यह देखें कितने सुंदर से सजाएं और हम मंदिर आये अपने पंड़जी से कहा चलिए आप भी कुछ बोलिए आज गड़ज चतुर्थी के दिवस में श्री महा कालिश्वनात मंदिर प्राइपास रोल पर यह बड़ा प्राणा मंदिर है प्राचीन इस मंदिर में आज मारे गड़जी पधारे हैं गड़ज चतुर्थी में और यह हम सबका स्वभाग है कि बाबा का जर्षन मिलेगा पुझा करने का अफसर मिलेगा उनके आशिरवाद से और सबसे निवेधन है कि गड़जी को मोदिक बहुत परिया है आज में एक वार हमारे गड़ज प्राप पढ़ारते हैं और जो है रिद्धी सिद्धी के सुलाव के बोदाता है जो प्रती दिन गड़जी को मोदक का भोग लगाने पर मनवांचिक पल्कि प्राप्ति होती है इसमें कोई संदे नहीं एक सहस्त्रेन एक हजार गड़ज को अगर यह इनके प्रकारें अगर आप बोदक नहीं भोग लगा सकते हैं तो आप प्रयास यह गरें कि प्रती दिन आप जूब के पोड़े इनि पुरु खास थूड़ी से तोड़ करके घड़जी को हवसरपन करें क्योंकि इसमें घड़जी साफशात जैसे सावनी भगवा जो है पास माना जाता है प्रती सिवलिंग में और ऐसे अफसर पर भाद्र प्रतमास में शुकलपक्ष में चपुर्थी वह गड़ेश जी प्रत्य प्रतिवा में निवास करते हैं आपने घर पर लाए हैं गड़ेश जी को तो आप उनको प्रति दिन जो है भोग लगाएं जैसे अपने घर में भोग हम लोग पाते हैं उन्हें बढ़िया जो है सुन्दर पर्शाद उनके लिए कुछ बना दे तोड़ा सा कोई खीर बना ले या खीर नहीं बना सकते तो पंच मेवा का भोग लगाएं पूद का भोग लगा सकते हैं सामकों और जो है अगर घर में प्रशादी बनाई है तो इसमें घी का प्रियोग करें सादा रोटी नहीं चुपड़के जो है गड़ेश जी को दूरवा चलाते हैं और जो है गड़ेश जी का परतीजिन पूजन करने से यह गड़ेश जी जो है अन्न चतुर दक तक कहीं बिराजमान रहेंगे कहीं कहीं जो है उनको बिदा करते हैं विसर्जित करते हैं तो चतुर दक तक का तो विशेशन का महत्व है तो जो जिसे अपने पास जिसे हम मान लोग कितने दिन करना है उसी साथ सुन की सेवा पूजा करें उनका रोतरसन करें और आज की दिर एक निवेदन और है कि आज दिन चंद तक मनी की खथा को सवन कर लें, अच्वा घर के किसी सदसे से अपने उपर कंकडी गट की कुछ पिकवा लें या कह दे थोड़ा, अलबास मुझे फिकवा लें, हमसे बड़ी हैं तो, और यह है और गड़ेश जी का प्रतिजन रुका दर्शन और सेवा पूजन करने से, जब सबस्केष घर करें, हमसे सबस्ट लारिस ले या की अड़ी हीं, हम सब देश वाशी आलें आगे बढ़ें, खांड़ेश जी सब ठीकम समी जुन कर भार करें, खुल उटन होत्कु ऑलो ओर जब लेड़ी घर करक ता wanसी बड़ेश हिं ऐता करें, ऐगर शोड़ेश अज़ना अपने ब्लोग का यह याइंड करती मिलती हुना इस ब्लोग में चलिए टाटा बाय बाय जे गड़ पती बापा मुर्या